गुस्से और तनाव से आपका इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, जिससे आपको ब्लड प्रेशर और बहुत सी बीमारियां हो जाती हैं। गुस्से को काबू करने के लिए गुस्सों के लक्षणों को पहचानिए। अगर आप भी इन लक्षणों को पहचानना चाहते हैं और अपने गुस्से को काबू करना चाहते हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। हेलो दोस्तों, Book Summary Arvind में आपका फिर से स्वागत है। आज हम जिस बुक के ऊपर बात करने वाले हैं उस बुक का नाम है anger management for dummies book. अपने तनाव और गुस्से पर काबू कैसे पाएं, जिसको लिखा है Charles H.elliott ने। इस किताब में हम सीखेंगे कि गुस्सा करने से किस तरह हमारे और हमारे आसपास के लोगों का नुकसान होता है। इस किताब की मदद से हम गुस्से पर काबू करना सीखेंगे। यह किताब हमें तनाव से लड़ने के तरीके के बारे में बताती है और साथ ही कुछ ऐसी आदतों के बारे में बताती है जिसे अपनाकर हम अपने गुस्से और तनाव को काबू कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस बुक समरी को आप ध्यान से सुनें। सबसे पहले खुद से ये सवाल पूछें, क्या आप आसानी से अपना आपा खो देते हैं? क्या आप अपने गुस्से को काबू करना चाहते हैं? क्या आप अपने तनाव पर काबू पाना और तनाव से मुक्ति पाना चाहते हैं? तो ये बुक समरी आपके लिए ही है। लेखक कहते हैं कि आपको यह किताब क्यों पढ़नी चाहिए। आजकल के इस युग में हम खुद को समय नहीं दे पा रहे हैं। हम पैसों और कामयाबी के पीछे इसलिए भाग रहे हैं क्योंकि उनसे हमें बहुत सारी सुविधाएं मिल सकती हैं, लेकिन हम उनके पीछे भागने में यह भूल गए हैं कि हमारी ज़िंदगी का असली मकसद खुशी पाना है। यही तनाव और गुस्से की वजह है। गुस्सा करने से सिर्फ आपका ही नहीं, आपके परिवार और आपके आसपास के लोगों का भी नुकसान होता है। जो लोग हर वक्त गुस्सा करते रहते हैं उनके पास कोई नहीं रहना चाहता, इसलिए इसे काबू करना बहुत ज़रूरी है। लेसन नंबर वन, गुस्से का सही इस्तेमाल कर हम उसे बेहतर कर्मों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। यह बात हर किसी को पता है कि गुस्सा करना अच्छी बात नहीं है। गुस्से से हमारे शरीर में अल्सर नाम के केमिकल निकलते हैं, जिससे हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ता है। इससे हमारा ही नुकसान होता है। इसके अलावा गुस्से से हमारे आसपास मौजूद लोगों का भी नुकसान होता है। जब हम गुस्से में होते हैं तो हम कुछ भी ऐसा कर बैठते हैं जिसका हमें बाद में पछतावा होता है। हम अपने किसी भी दोस्त को कुछ बुरा भला बोल देते हैं या फिर किसी पर हाथ उठा देते हैं। हम किसी का नुकसान कर देते हैं या फिर पागलों की तरह हरकतें करने लगते हैं। जो लोग ज़्यादा गुस्सा करते हैं उनके आसपास कोई नहीं रहना चाहता। कुछ लोग अपने गुस्से को किसी दूसरे पर उतार देते हैं।
इन सभी बातों से आपको यह तो पता चल गया होगा कि गुस्से से कितना नुकसान हो सकता है, लेकिन हर एक चीज़ का एक दूसरा पहलू भी होता है। गुस्से का इस्तेमाल भी अच्छे कर्मों के लिए किया जा सकता है। अगर कोई आपको बार-बार परेशान कर रहा है और अगर आप उसे एक बार डांट दें तो वह आपको परेशान नहीं करेगा। अगर आप ऐसे लोगों पर गुस्सा नहीं करेंगे तो ये आपकी शांति को कमज़ोरी समझकर आपको हमेशा परेशान करते रहेंगे। नेल्सन मंडेला ने अपने गुस्से का इस्तेमाल नस्लवाद को ख़त्म करने के लिए किया। बचपन से ही वो अपने चारों तरफ काले और गोरे लोगों के बीच हो रहे भेदभाव से परेशान थे। अपने गुस्से का सही इस्तेमाल कर उन्होंने समाज में बदलाव लाने का काम किया। लेसन नंबर टू, अपने गुस्से को काबू करने के लिए गुस्से के लक्षणों पर ध्यान दीजिए। गुस्से के लक्षणों को पहचानना आसान है और इसे पहचान कर गुस्से को काबू करना भी आसान है। जब आप गुस्से में रहते हैं तो खुद को काबू करना लगभग असंभव सा लगता है। आप इस भावना में आसानी से बह जाते हैं और कुछ गलत कर बैठते हैं, इसलिए गुस्से को पहले ही काबू कर लेना चाहिए। लेकिन इससे पहले आपको जानना होगा कि गुस्से के लक्षण क्या हैं। जब आपको गुस्सा आने वाला होता है तो पॉइंट नंबर वन, आपकी साँसें तेज़ हो जाती हैं। पॉइंट नंबर टू, आपको हल्का पसीना आने लगता है। पॉइंट नंबर तीन, आप लाल होने लगते हैं और शरीर कांपने लगता है। पॉइंट नंबर फोर, और दांत पीसकर बातें करने लगते हैं। अगर आपको ऐसे लक्षण अपने शरीर में देखने को मिलते हैं तो समझ जाइए कि आपके अंदर एक खतरनाक लहर उठने वाली है, जिसे काबू करने का वक्त आ चुका है। इसे काबू करने के लिए आप सबसे पहले खुद को यह बताइए कि आपका गुस्सा सिर्फ पाँच से दस मिनट के लिए ही आएगा। अगर आप किसी तरह ये वक्त गुजार लें तो आप खुद पर जीत हासिल कर लेंगे। ये पाँच से दस मिनट गुजारने के लिए आप कुछ तरीके आजमा सकते हैं। गुस्से को कंट्रोल करने की कुछ टिप्स। पॉइंट नंबर वन, कुछ अच्छा सोचने की कोशिश कीजिए, जैसे आप किसी अच्छी मूवी का कोई सीन याद करके खुद को शांत कर सकते हैं। पॉइंट नंबर टू, सौ से उल्टी गिनती गिनना शुरू कीजिए या सामने वाले के चेहरे के धब्बे को गिनना शुरू कीजिए। पॉइंट नंबर थ्री, एक पैर पर कुछ देर के लिए खड़े हो जाइए। पॉइंट नंबर फोर, अगर आप कहीं ट्रैफिक में फंसे हुए हैं और आपको गुस्सा आ रहा है तो आप अपना मनपसंद गाना सुन सकते हैं। पॉइंट नंबर फाइव, कोई भी ऐसा काम कीजिए जिससे आपका ध्यान बढ़ जाए। लेसन नंबर तीन, हद से ज़्यादा सोचना भी गुस्से की वजह बन सकती है। हम में से हर किसी के साथ कुछ ऐसी बातें होती हैं जिन्हें बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल होता है। अगर हम उन्हें सुधारने के लिए कुछ नहीं कर पाते हैं तो हमें और गुस्सा आने लगता है।
ऐसी बातों के बारे में बार-बार सोचकर हम अपने गुस्से को और बढ़ा देते हैं और फिर इस पर काबू कर पाना मुश्किल हो जाता है। जब हम किसी ऐसी बात को बार-बार सोचते हैं तो इसके साथ ही हमारे दिमाग में गुस्से को बढ़ाने वाली बहुत सी बातें आने लगती हैं। मान लीजिए कि आप कहीं ट्रैफिक में फंस गए जिससे आप अपने काम के लिए देर हो गई। जब आप देर से पहुंचेंगे तो आपको आपके बॉस की डांट खानी पड़ेगी। इसके बाद आप अगर इस बात को बार-बार सोचेंगे तो आपका गुस्सा शाम तक बरकरार रहेगा। आप शाम को अपने परिवार वालों पर भी गुस्सा करेंगे और रात को सोते वक्त खुद से कहेंगे कि आज का दिन बहुत ख़राब था। इससे बचने के लिए आप रोज़ाना सुबह 10 मिनट इसे सोचने में लगा सकते हैं। आप सुबह-सुबह उठकर सोचिए कि बीते हुए दिन में आपके साथ क्या-क्या हुआ जिससे आपको गुस्सा आया। इस समय के अलावा अगर आपके दिमाग में कोई ऐसा ख्याल आए जिसे सोचकर आपको गुस्सा आ रहा हो तो आप उसे अगले दिन की सुबह सोचने के लिए टाल दीजिए। ऐसा करने से आप धीरे-धीरे अपने इस ज़्यादा सोचने वाली आदत से छुटकारा पा सकते हैं। इसके अलावा आप यह भी सोच सकते हैं कि आप अपने गुस्से को एक गोली की तरह बंदूक में भरकर आसमान में फायर कर रहे हैं। इसके बाद यह सोचिए कि वह आपसे बहुत दूर जा रहा है और समय के साथ इतना दूर चला गया कि अब वो आपको दिखाई नहीं दे रहा। लेसन नंबर 4, अपने गुस्से को काबू करना सिर्फ आपके हाथ में है। जब लोग आपके साथ अभद्रता से बात करते हैं तो वो यह नहीं दिखाते कि आप कौन हैं, वो यह दिखाते हैं कि वे कौन हैं। गुस्सा या अभद्रता करने वाला हमेशा अपने असली रूप को दिखाता है। इसलिए अगर आपके साथ कुछ ऐसा हो तो आप शांत रहने की कोशिश कीजिए। सबसे पहले आपको यह समझना होगा कि एक हाथ से ताली नहीं बजती। जब कोई आपको परेशान कर रहा हो तो उससे बहस करना या फिर वहाँ से उठकर चले जाना आपके हाथ में है। अगर आप वहाँ से उठकर नहीं जाएंगे तो एक वक्त ऐसा ज़रूर आएगा जब आप अपने गुस्से पर काबू नहीं कर पाएंगे और अपना आपा खो देंगे। शांत रहने से बहुत सी बातें हल हो जाती हैं। इसलिए अगर आप किसी से बहस नहीं करना चाहते तो आप शांत रहिए, या अगर वह कुछ ज़्यादा भी बहस करने के मूड में है तो आप उसके पास मत रहिए। इन सब बातों के अलावा पुरानी बातों को याद करके भी हम अपने गुस्से को बढ़ाने का काम करते हैं। अगर आपका मूड ख़राब हो तो पुरानी यादें आग में घी डालने का काम करती हैं। इसलिए अपने दिमाग से पुरानी और तकलीफ़ भरी यादों को दूर रखिए। पुरानी यादों की तकलीफ़ को कम करने के लिए आप उसे किसी अच्छे दोस्त के साथ बांट सकते हैं। दुख बांटने से कम होता है, या फिर आप हर वक्त कुछ अच्छा सोचकर खुद को इन सब यादों से दूर रख सकते हैं। लेसन नंबर 5, ज़्यादा तनाव भी आपके गुस्से की वजह हो सकती है।
इससे जब आप परेशानी में नहीं रहते तो परेशानी के बारे में सोचकर परेशान रहते हैं। हर वक्त परेशान रहने से आपको ज़्यादा गुस्सा आने लगता है और आप बहुत आसानी से अपना आपा खो देते हैं। तनाव दो तरह के होते हैं, बड़े तनाव और छोटे तनाव। बड़े तनाव, इस तनाव की वजह वो होती है जिससे आप बहुत ज़्यादा डरते हैं या जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे बदलाव आने वाले होते हैं। एग्जाम्पल के लिए नौकरी खोने के डर से पैदा हुआ तनाव। इस तनाव की वजह छोटी होती है, लेकिन आपकी सेहत पर इसका असर बड़े तनाव जितना ही होता है। ये वो हर दिन के काम हैं जो आप करना नहीं चाहते, लेकिन फिर भी आपको करना पड़ता है। दोनों तरह के तनाव का हमारी सेहत पर एक जैसा असर होता है, इसलिए यह ज़रूरी है कि आप दोनों से निपटने के बारे में सोचें। तनाव में रहने से बहुत सारी बीमारियां होती हैं। इससे आपका ब्लड प्रेशर बढ़ता है, आप डिप्रेशन में जा सकते हैं और आप लंबे समय तक रहने वाली बीमारियों के शिकार बन सकते हैं। बड़े तनाव से निपटने के लिए आपको खुद को यह समझाना होगा कि इनसे आपको सिर्फ इसलिए डर लग रहा है क्योंकि इनसे आपकी ज़िंदगी में बहुत से बदलाव आने वाले हैं। आपको खुद को समझाना होगा कि एक नौकरी खो देने से आपकी ज़िंदगी ख़त्म नहीं हो जाएगी, आप आसानी से दूसरी नौकरी ढूंढ सकते हैं। तनाव से निपटने के लिए आप खुद उसके लिए अलग-अलग हल ढूंढ सकते हैं। अगर आपको किसी काम को लेकर तनाव है तो आप उस काम को करने के तरीके के बारे में सोचिए। तो आप उस काम को करने के तरीके के बारे में सोचिए और फिर उस काम को पूरा करके अपने आप को तनाव से दूर कीजिए। लेसन नंबर सिक्स, हर रोज़ छोटे-छोटे काम करके आप खुद को तनाव से दूर रख सकते हैं। अगर आप रात में अच्छे से नहीं सो रहे हैं तो यह आपके तनाव और गुस्से की वजह हो सकता है। कम सोने की वजह से आप आसानी से अपना आपा खो देते हैं। इसकी वजह से आप तनाव में रहते हैं, जिससे आप अपना रोज़ का काम भी अच्छे से नहीं कर पाते। रात भर अच्छे से सोने से आप अपने तनाव को कम कर सकते हैं और इस दुनिया के सुनहरे हिस्से की ओर अपना ध्यान खींच सकते हैं। अच्छी नींद लेने के लिए आप कुछ पॉइंट को फॉलो कर सकते हैं। पॉइंट नंबर वन, सोने से पहले कैफीन या निकोटीन वाली चीज़ों से दूर रहिए। उन्हें खाने से आपका नर्वस सिस्टम जाग जाता है, जो आपको सोने नहीं देता। पॉइंट नंबर टू, देर रात को खाना मत खाइए। सोते वक्त अगर आपका पेट भरा रहेगा तो आप अच्छे से नहीं सो पाएंगे। पॉइंट नंबर थ्री, खुद को काम के तनाव से दूर रखने के लिए सोते वक्त अपने फ़ोन को दूर रख दीजिए। अच्छी नींद के साथ ही अगर आप रोज़ कसरत करें तो आप अपने गुस्से और तनाव को और ज़्यादा काबू कर सकते हैं। कसरत करने के बाद गुस्सा करना बहुत मुश्किल हो जाता है।
इन सब आदतों के साथ ही अगर आप हर चीज़ का आभार जताने की आदत डालेंगे तो आप अपने गुस्से को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। हमें गुस्सा इसलिए आता है क्योंकि हम जो चाहते हैं हमें वो नहीं मिल रहा होता। इसलिए अगर आपके साथ कुछ भी अच्छा हो तो आप उसका आभार जताइए, जिससे आपको यह पता लगेगा कि आपके साथ क्या अच्छा हो रहा है। इसे अपनी आदत बना लीजिए। हर रोज़ खाने से पहले अपने खाने का आभार जताइए, उन चीज़ों के बारे में सोचिए जिनके लिए आप शुक्रगुजार हैं। इससे आप अपना ध्यान तनाव वाली चीज़ों से हटाकर अच्छी चीज़ों पर लगा सकते हैं। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आपको anger management for dummies book की बुक समरी पसंद आई होगी, जो आपको गुस्से को काबू करने में बहुत ज़्यादा सहायता करती है। अगर आपको हमारी ये बुक समरी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि हम इस चैनल पर लगातार ऐसी ही नॉलेजेबल बुक समरी लाते रहते हैं।